500 रुपईये सरकार आपके खाते में देती है लेकिन एक विशेस कंडिसन में ये कंडिसन क्या है अगर आपके घर में कोई वेक्ति जो है वो टीवी रोग से गरसित है तो उनको जो है वो 500 रुपईये दिये जाते हैं जब तक कि उनका इलाज नहीं हो जाता है तब तक उसी के तरज पर एक और योजना जो है वो लाई गई है और वो है कुष्ट रोग के मरीजों के लिए कुष्ट रोग के जितने भी मरीज हैं उन सबों को 500 रुपईये प्रती माह के दर से दिये जाएंगे छे महीनों तक या फिर साल भर तक दो प्रकार का कुष्ट रूग के मरीज होते हैं एक PB और एक MB मतलब आप इसको साधारन रूप में ऐसे समझे दिए कि PB मतलब हुआ कि हलकी फलकी कुष्ट रूग वाली बिमारी और MB का मतलब हुआ बड़ा वाला कुष्ट रूग वाली बिमारी तो अगर हलकी फलकी वाली है यानि PB वाला जो है वो कुष्ट रूग अगर है तो 500 रुपई ये जो हर महीने DBT के मातन से आपके खाते में भेजा जाएगा और इसके अलावे तो इलाज जो होगा वो फ्री होगा ही इलाज में किसी प्रकार से कोई खर्च नहीं करना है ये एक बहुत ही सरानी एक कदम है जो कि उनका इलाज विफरी में हो जाएगा और साथ में जो है वो पोसाहार के लिए पोसक तत्व होता है कि उनको मिलते रहे उसके लिए 500 रुपई ये उनके खाते में दिये जाएंगे तो अगर आपके अगल बगल में कोई भी ऐसा वेक्ति है जो टीबी का मरीज है या फिर वो कुछ रोख के मरीज हैं उनको आप इस खबर के बारे में जरूर बता दें और इसका लाब उठाने के लिए उनको जो है वो अपने नजदी की सरकारी होस्पिटल में जाना होगा वह इसी भी परकार से इलाज में एक भी रुपया खर्च नहीं लेगा और साथ में 500 रुपये हर माह आपको दिये जाएंगे छे महीनों तक जब तक कि वो ठीक नहीं हो जाता है सामानने वाला कुछ रोग और जो बड़ा वाला कुछ रोग है उसमें एक साल तक आपको 500 रुप साथ में टीवी के मरीजों का खोज के लिए भी अभियान चलाया जाएगा ताकि टीवी के मरीज जो इधर उधर घरों में राते हैं इलाज कराने के लिए नहीं जाते हैं उनको पहचान हो सके उनको इलाज कराया जा सके और साथ में उन्हें इस योजना का लाप भी दिया जा सके इसी परकार से अन्य योजनाओं के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और आपको हर योजना के बारे में हम जानकारी देते रहेंगे दन्यवाद